दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। दोस्तों कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि आप सब जो हैं सुरक्षित हैं, स्वस्थ हैं और बाबा की असीम कृपा सब पर बनी हुई है। तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि मैं जो है आपके लिए हर रोज़ वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ और आज की जो वीडियो है दोस्तों वो भी आपके सबके लिए ही और सबकी डिमांड को लेके है यह कि जैसा कि हम लोग देखते हैं किसी के अंदर संकट है, मान लो किसी भी पर्सन के अंदर संकट है, आपके घर में जो है किसी के अंदर प्रेत बाधा है या कोई भी ऐसा जिसके अंदर पेशी आती है, क्या हमें उन संकटों से बात करनी चाहिए? अगर दोस्तों आप भी करते हो इस तरह की गलतियां या फिर आप बात करना चाहते हो तो कई लोगों को ये पता ही नहीं होता है कि हमें क्या बात करनी है, किस तरह की बात करनी है और किस तरह से करनी चाहिए या करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए। बहुत बड़ा सवाल है दोस्तों, तो अंत तक बने रहें। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले दोस्तों आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र शक्तियाँ आपका कल्याण करें, आपके परिवार की रक्षा करें, ऐसी कामना अपने इष्ट देव श्री बालाजी महाराज से आपके परिवार के लिए करते हैं। हम तो यही हर हर रोज़ ही ऐसी कामना करते हैं कि आपका परिवार खुशमय रहे, मंगलमय रहे, व्यापार में भी हर प्रकार की उन्नति और तरक्की बनी रहे। देखिए, हमारे गुरुजी थे तो उन्होंने एक ही बात हमें सिखाई थी कि हमेशा बेटा दूसरों के लिए मांगना सीखो। जिस दिन आप दूसरों के लिए मांगना सीख जाओगे ना, उस दिन परमात्मा आपके लिए स्वयं सोचने लग जाएगा। अगर हम अपने लिए मांगते हैं ना तो परमात्मा का कार्य हम कर ही नहीं रहे। परमात्मा कहता है कि धर्म का कार्य करो, मतलब परमात्मा का काम, परमात्मा के जो बच्चे हैं इस संसार के समस्त प्राणी हैं। अब समझ सभी के लिए तो हम मान लो सोच नहीं पा रहे, लेकिन उनके लिए भगवान से अपने हृदय से एक आत्मा दूसरी आत्माओं के लिए प्रार्थना तो कर सकती है ना। तो प्रार्थना करने से भी हमारा कल्याण होता है। हमेशा दूसरों के लिए मांगो, जो कष्ट है, जिनके शरीर के अंदर रोग और पीड़ा है, उनके लिए मांगना चाहिए, ताकि आने वाला वक्त, आने वाला वक्त आपका सौभाग्यशाली हो, कृपा प्राप्त हो आपको, और किसी भी प्रकार की वक्त में अड़चन ना आए। और इससे एक बात ये भी सीखने को मिलती है कि जो आपकी संतान है, जो आपकी पीढ़ी है, अगर आप उनको भी ये इस प्रकार की वार्तालाप सिखा रहे हो तो कहीं ना कहीं उन बच्चों के दिमाग में भी अच्छी बातें अंदर ग्रहण होती हैं।
तो आज का ये जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके चलते हैं हमेशा ही, और क्योंकि इस टॉपिक से बहुत से लोगों का कल्याण होगा। लोग जो इस प्रकार की गलती कर रहे हैं, कई बार इस प्रकार का कार्रवाई करते हैं कि वो संकटों के साथ वार्तालाप करते हैं और फिर संकटों की बातों में आकर उस प्रकार का गलत कार्य कर देते हैं और फिर वो संकट उनसे संभलता नहीं। और कई बार ऐसा होता है कि संकट हमें किस प्रकार का गुमराह करता है, कैसे खेलता है हमारे साथ। आज मैं उन उस टॉपिक के ऊपर से आपका पर्दा हटा दूंगा और आज आपको बता दूंगा कि संकट की चाल क्या है, कैसे वो हमें पागल बनाता है और कैसे वो हमारे घर का पितर भी बन जाता है और देवी देवता भी बन जाता है और हमारे जैसे लोग उनको फिर मानते हैं, पूजने लग जाते हैं और वो हमारी चक्री घुमाए रखता है। क्योंकि संकट को तो इस प्रकार का शौक होता है कार्य करने का और उसकी आदत बन जाती है। आज मैं शुरू करता हूं आपको इस प्रकार की बातों से। पहली बात तो ये शुरू करता हूं कि संकट से वार्तालाप करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। पहली बात तो देखिए, वार्तालाप जब करनी चाहिए अगर आपके पास कोई प्रोटेक्शन है, अगर आपके पास कोई दैविक शक्ति है या कोई ऐसी शक्ति है जिससे आप संकट से वार्तालाप कर रहे हो और संकट आपकी बातों को समझ रहा है, पहचान रहा है भली बाती, और आप भी उस शक्ति के माध्यम से उसकी बातों को समझ रहे हो, तब तो आपको बात करने की को पूर्ण रूप से इजाजत है। तो दूसरी बात ये कि आपको वार्तालाप करनी है तो श्री mehandipur balaji धाम में करनी चाहिए, वो भी श्री बाबा की समाधि वाले बाबा के, जब वो पेशी के गए हो तब, नहीं तो आपके गुरु के माध्यम से वार्तालाप करनी चाहिए, आपके गुरु के माध्यम से वार्तालाप करनी चाहिए। और वार्तालाप क्यों नहीं करनी चाहिए इसके ऊपर भी मैं बताऊंगा, क्योंकि अगर आ, अगर संकट सच्चा है, अगर आपको लगता है कि उसकी बातों में सच्चाई है तो, और किन किन बातों पे सच्चाई होनी चाहिए ये भी मैं आपको बताता हूं। अगर संकट कहता है कि मुझे श्री बाली मेहंदीपुर धाम में छुड़वा दीजिए और मुझे बाबा की शरण में चाहे आप कैद करवाइए चाहे कुछ भी कराइए, मुझे करवा दीजिए यहीं पे, मैंने आपके घर नहीं जाना, मैं वचन करता हूं। तो अगर वो सच्चे वचन कर रहा है तो उसको वहां पर कैद करवाइए अपने गुरु के माध्यम से, ताकि वो दोबारा कभी आपके घर में प्रवेश ना कर सके। अगर संकट कहता है कि आप मुझे यहां से पावर दिवाइए और मुझे अपने साथ ले जाइए, तो वो झूठा है, वो लुच्चा है। अगर संकट कहता है नहीं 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 नहीं, मैं तो मुड़ के नहीं आऊंगा, मैं तो दोबारा आऊंगा नहीं मुड़ के, हाँ मैं तो, मेरे को तो यहाँ पे आप यहीं छुड़वा दीजिए, मैं तो मुड़ के नहीं आऊंगा, वो भी लुच्चा है।
मैं तो अभी
गुरु के माध्यम से कार्रवाई करवाइए, गुरु ही पहचानने का, या कोई देवी शक्ति आपके शरीर पे है तो ही आप पहचान सकते हो कि अभी संकट सच्चा है या झूठा है।
ये शक्तियां ही बताती हैं संकट के बारे में सही तरीके की वार्तालाप। कभी आप सोचो कि अभी आदमी आदमी को तो वो दो मिनट में बोड़ा बना देगा। मैं भी दो अभी एग्जाम्पल आपके सामने पेश करूंगा सारे, दो मिनट नहीं लगेगी आपको, एक सेकंड के अंदर गुमराह कर देगा और आपको पता भी नहीं लगेगा क्या चीज है। ऐसे ऐसे निरंतर केस होते हैं हमारे सामने, निरंतर केस। ऐसा है कि एक केस मैं आपको बताता हूँ कि क्या हुआ कि मैं किसी व्यक्ति के साथ mehandipur balaji गए था, तो उस समय दरबार हमने शुरू शुरू में, ये बात है तकरीबन दो हज़ार सात की, दो हज़ार सात की बात है, तो हम उसमें सात आठ की बात है मेरे ख्याल, हाँ। तो उस समय क्या हुआ, वो संकट पेशी खा खा रहा, तो दिन में तो वो पेशी खा रहा था, लड़की के अंदर संकट था, दिन में पेशी खा रहा था। तो रात्रि को जब हमने दरबार लगाया, तो जब बयानबाजी होती है तो बयानबाजी के लिए हमने उसको कहा व्यक्ति को, भाई उसको लेके आओ, अपनी आपकी वो लड़की कहाँ है। वो व्यक्ति हाथ जोड़ के कहता, बस गुरुजी मेरा तो हो गया, मेरी तो बल्ले बल्ले हो गई। मैं कहा बल्ले बल्ले, मैं कहा कैसे बल्ले बल्ले, बता तो, कि मान लो पेशी नहीं खिलाएगा तो फिर कैसे निपटारा होएगा। लड़की कहते सोई पड़ी है वो। अब मैंने कहा यार ये तो बता कि बल्ले बल्ले हो ही कैसे, मान लो कैसे, मान लो मुझे भी दे दे ऐसी बल्ले बल्ले, सबकी करवा दूंगा। कहते जी मेरे को वो संकट नहीं है। मैं कहा अच्छा, वो साक्षात माँ काली है। <laughs> अब मैंने कहा अच्छा, मैंने कहा यार मुझे भी दर्शन करवा। तो मैंने कहा काली कैसे? कहता है जी उसने मुझे कहा कि दो दारू की बोतल और एक बकरा, एक दो दारू की बोतल एक बकरा फलानी फलानी जगह रख के आ जा, मेरे नाम का बलि दे बकरे की वहां पे। मैंने कहा अच्छा। कहता है उसके बाद देखियो
तेरे बल्ले बल्ले
बल्ले बल्ले है तेरी, तेरे को नीचे नहीं लगने देंगे। और बात सुन ले, जिनके पास तू बैठा है ये ठग है एक नंबर के, इनके पास ना ले जियो मुझे दोबारा, और बुलाने से भी ना बुलाइयो मुझे। इस प्रकार की जब वार्तालाप करी तो मेरे को तो बड़ा अजीब लगा। अब महाराज जी शरीर पे शक्तियां ने कहा नहीं लेके आओ उनको। जब लेके आए तो वो तो आई और पेशी खाई उसने दब के और चिक्की बहुत जोर से। मैंने कहा था मुझे यहां मत लेके आना। मैंने कहा कोई बात नहीं, मैं कहा तू देवी शक्ति है, देवी शक्ति है। कहता हाँ मैं देवी शक्ति हूं, मैं माँ काली हूं। मैंने कहा फिर बता इसमें कौन सा संकट है। चुप।
नहीं ऐसा हमें इजाजत नहीं है। मैं कहा अच्छा, मैं कहा इजाजत नहीं है, चल तेरे को जो इजाजत है ऐसा है, हम तो स्पष्टीकरण उसी समय कर देते हैं वहीं पे। लेकिन कई लोग, कई बच्चे ना पढ़े लिखे होते हैं ज्यादा, लड़की एमबीबीएस कर रही थी, वो डॉक्टर की लाइन में थी, तो उनको उसी तरीके का ट्रीटमेंट देना पड़ता है फिर, जो ज्यादा जिस प्रकार का मान लो मांगती हैं। मैंने कहा कोई बात नहीं, ठीक है। मैं कहा सवेरे चलते हैं माँ काली पे। जैसे ही उसको माँ काली पर मैं ले गया तो वहां पर जाकर तुरंत माँ काली की शक्तियां आई और पकड़ के उसको लटका दिया। और जो माँ छोड़ दे, माँ छोड़ दे, माँ छोड़ दे, अब के नहीं बनूंगी काली, अब के नहीं बनूंगी, और बुरी तरह माँ ने लगाई वहां फटकार, खींच दी पूरी तरह, लगा दी फांसी की दरखास्त हमने। माता ने तुरंत दे दी फांसी। क्योंकि जो दूत महाराज जी जाते हैं तो अपने आप ही कार्रवाई करवाते हैं, बाबा की शक्तियां जाती हैं, अपने आप ही कार्रवाई करवाती हैं, चट ले। फिर बताया मैं काली नहीं हूं, मैं फलाना हूं, मैं ये हूं, मैं ये हूं, मैं ये हूं। मैंने इसको गुमराह करा बचने के लिए, ताकि मेरा और शक्तियां बढ़ जाएं और ये मेरे और तुम्हारे से पेंडा छूट जाए। तो इस प्रकार की वार्तालाप ना करें तो बहुत ही ज्यादा आपके साथ वो होगा। संकट क्या बढ़ते हैं, सट्टा भी दे देते हैं। बहुत से संकट ऐसे गंदे हैं कि हाँ भी आज ये होगा, अच्छा लगा दे दस हजार का लगा दे, बस तेरी बल्ले बल्ले है, कल ही कल ही तू मेरा स्थान बनवा दियो। भैया जो दैविक शक्तियां होती हैं ना, उनको कभी इस प्रकार की लालसा नहीं होती। ये बात आज सुन लेना। जो दैविक शक्तियां होती हैं वो ये मांगती हैं कि भैया ये जितना प्रचार करेगा प्रभु श्री राम का, जितना प्रचार करेगा माता का, उतनी ही हम बढ़ेंगी। दैविक शक्तियां तब बढ़ती हैं, ना कि ये बकरे की बलि, फलाना ढिंकड़ा, ये ये तामसिक प्रवृत्ति के जो चीजें होती हैं इनकी शक्तियां बढ़ती हैं।
प्रेत पैदा होंगे।
नेचुरल सी बात है, जब तुम प्रेत के लिए तुम इस प्रकार का भोज रखोगे, इस प्रकार का कार्य करोगे, अब वो तो और वो जीभ काट गया है, काली बन रही थी, और वो दो मिनट में माता ने जब लगाई फटकार और कार्रवाई करी हमने समाधि उस पे माँ काली पे, तब जी मिनट में सीधी हो गई।
हाँ वो तो वो तो ताकतवर बने निकल गई।
तो इस प्रकार की वार्तालाप आपको नहीं करनी चाहिए। इस प्रकार की वार्तालाप अगर आप करते हो तो कहीं ना कहीं आप उनके शिकार बन रहे हो। संकट आपको कैसे, हाँ तो वो बलवान हो जाएंगे, आप कमजोर हो जाओगे।
उनको हैवी कर वो बना बलवान।
अब बहुत से संकट ऐसे करते हैं, मान लो शरीर पर, किसी के शरीर पर आ गए और आकर कहेंगे वो मान लो पूरा अकड़ जाएगा पूरा शरीर, भैया मैं तो वो बन गया हूं, मेरे अंदर तो पूरी पावर है। भैया जो दैविक शक्तियां होती है उनको समझना वही व्यक्ति समझ सकता है जिनके पास दैविक शक्तियां हैं। शक्ति शक्ति को पहचानती है, शक्ति शक्ति की वार्तालाप कर लेती है और उसको जान लेती है कि किस प्रकार की शक्ति है हम।
उसको दिखाने की जरूरत है, प्रत्यक्ष को कभी प्रमाण देने की जरूरत नहीं होती है कभी भी। जो सच्ची शक्ति होती है वो कभी भी दूसरे का अक्षर। दूसरी बात ये है, मान लो वो संकट बोल रहा है, कहता है तेरी तो मैं बल्ले बल्ले चला दूंगा। अभी मेरे पास दस जस्ट ऐसे ही एक व्यक्ति का फोन आया, मैं क्योंकि मैं उनका नाम नहीं लूँगा और ये जो बात बताऊंगा थोड़ी सी हटके बताऊंगा ताकि वो फील भी ना करे। अभी यूट्यूब के चैनल के माध्यम से उनकी जो मान लो मान लो एक लड़की है और वो लड़की वो कहती है कि मेरा स्थान बनवा दे, मंदिर बनवा दे और तेरा मेरा पूर्ण जन्म का रिश्ता है, मैं यहाँ बैठकर पूछा देखूंगी, तेरा मेरा पूर्ण जन्म का रिश्ता है। और यूपी साइड से फोन आया था, क्योंकि वो व्यक्ति हमारी वीडियो देखते हैं इसलिए मैं किसी का नाम नहीं लूंगा। तो और उन्होंने कहा स्थान बनवा दे, कहते बनवा दिया भाई स्थान, वो मंदिर तैयार करवा दिया, स्थान बनवा दिया उसका। और उस व्यक्ति ने भाई पैसा अच्छा था उसके बाद, उसने लगा दिया भाई कोई। अब अचानक ही क्या हुआ, वो उसको मेहंदीपुर ले गया मत्था टिकाने। <laughs> अब वो अब बालाजी ने उसकी हल्दी की गांठ छीन ली, हल्दी की गांठ मेहंदीपुर के बाद उसको दिखना बंद हो गया, दूसरे का संकट दिखना बंद हो गया। अब उस व्यक्ति का फोन क्या आता है मेरे पास, मेरे पास फोन आता है, कहता है गुरुजी मैंने मंदिर बनवा दिया, सब कुछ हो गया, वहां पर लोग बाग आने लग गए थे। अब ये जो बंदी है कहते मुझे दिखता ही नहीं है। तो ऐसे ऐसे बहुत से संकट है भैया, जो दैविक शक्ति होती है उनको किसी प्रकार की लालसा की आवश्यकता नहीं होती, उन्हें एक ही बात चाहिए, बस प्रभु की भक्ति और प्रभु का प्रेम और धर्म का प्रचार। जितना राम नाम का प्रचार होगा उतनी हनुमान जी की शक्तियां बलवान होती है। जितना आप दस लोग, अगर दस हजार लोगों के मुख से भी, अब मैं ये ये बोलते हैं जय श्री राम, तो क्या पता मेरी वीडियो देखकर अगर दस हजार लोगों में तो हाथ तो वो भी जोड़ेंगे और जय श्री राम भी बोलेंगे, तो उसका कमीशन भी तो मेरे अकाउंट में जुड़ेगा, कहीं ना कहीं मेरे को प्राप्त होगा। तो इस प्रकार की जो कृपा प्राप्त होती है वो शक्तियों के माध्यम से होती है। अगर दैविक शक्ति, अगर कोई सच्ची शक्तियां होंगी तो अपने गुरु के सानिध्य में रहकर ही आप उसकी पहचान करवाइए, आप उसके बारे में जानिए कि गुरुजी ये देखना, ये इस प्रकार की वार्तालाप करें, क्या ये सच में है। कई तेज धार शक्तियां भी आती है, मैं ये नहीं कह रहा कि शरीर पर कई तेज धार शक्तियां भी आती हैं जो जो बकरा मीट या इस प्रकार की तामसिक प्रवृत्ति की होती हैं, उनके खानदान के अंदर या कहीं ना कहीं इस प्रकार का कार्य करते हैं, तो वो
अगर किसी के में पितर आते हैं तो उनका क्या संकेत होते हैं?
उसके हम वीडियो बनाएंगे स्पेशल। आपने आप हमेशा टॉपिक तो दे ही देती हो, तो अगर पितर आते हैं तो उसका भी क्या संकेत होता है, उसके ऊपर भी स्पेशल वीडियो बनाएंगे, उसके ऊपर भी स्पेशल वीडियो बनाएंगे।
हाँ जी।
अगर आप चाहते हो तो यस कीजिए, आप यस लिखोगे, याद रखना कि साथ में ये भी लिखना है कि पितर यस, पितर यस, पितर यस।
पितृ
तो इस प्रकार की अगर पितृदेव के बारे में भी वीडियो जाते हो तो कम से कम सात सात या ग्यारह ग्यारह यस लिख दीजिए पितृदेव के नाम लिखकर, ओम पितृदेवाय नमः, इस प्रकार से आप करो तो हम जरूर, ये भी बहुत अच्छा चैप्टर है।
तो हम बनाएंगे,
देखो अगर हमें पता हो कि हमारे पितरों शक्ति है, हमारे पितरों की शक्ति है, तो हम किस प्रकार पहचान करें, अगर हमारे घर में देव शक्ति है तो किस प्रकार पहचान करें, तो ये हमें नॉलेज होनी चाहिए। जो बेसिक नॉलेज है वो आपके पास जरूर है, लेकिन जो अंदर का गहराई का ज्ञान है वो हम इस यूट्यूब के चैनल से नहीं दे रहे, क्योंकि लेकिन ये ज्ञान भी, ये बेसिक ज्ञान भी नहीं है लोगों के पास, इस प्रकार का वार्तालाप का ज्ञान भी नहीं है कि वो गहराई से उतार के चलें, क्योंकि इन चीजों को समझने के लिए प्रैक्टिकल उतरना पड़ता है कार्य में।
बेसिक देंगे।
ये कभी थ्योरेटिकल किताबों से ज्ञान नहीं प्राप्त होगा इस प्रकार का, ये प्रैक्टिकल का ज्ञान आता है। अगर आप प्रैक्टिकल कार्य कर रहे हो, डेली के कार्रवाई कर रहे हो, तभी आपकी ज्ञान की चक्षु बढ़ते हैं, तभी आप इन चीजों के बारे में बता सकते हो। तो इसी प्रकार की जो मैंने ये आपको वार्तालाप बताई, कभी भी इस प्रकार की वार्तालाप नहीं ना कीजिए, क्योंकि कल को अगर आप इस प्रकार की वार्तालाप करते हो तो कहीं ना कहीं वो शक्तियां जो हैं आपके ऊपर गलत कार्य करवा सकती हैं, गलत मेंटलिटी करवा सकती हैं।
हो भी सकते हैं।
कई बारी घर के
नहीं वो एक बार क्या हुआ था, हमें हम आपने किसी को बोल दिया था धुनी दे दे किसी की, तो उसको ही टटिया <laughs> लूज मोशन लग गए थे लड़की को।
हाँ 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 तो मैंने जैसे किसी को कह दिया कि भैया ये इसे उसने दर, दरखास्त नहीं लगाई, कुछ नहीं लगाया, तो वो, वो ना मेरे से पूछा, मैंने लेकिन मेरे से राई पड़वा ली और उसने क्या करा, संक, संकट को धूनी दे दी।
उसने दरखास्त नहीं लगाई, नहीं बात करी, बात करी कर धूनी के लिए तैयार हो गए।
अब धूनी तो दे दी और लेकिन उसकी हालत खस्ता कर दी जिसने कार्रवाई करी, उसको लैटरिन की लैटरिन रात को रेफर करना पड़ गया उसको हॉस्पिटल में। तो वो कहता तुम्हारे तो इस धूनी से तो मेरा स्यापक छिड़ गया। तो भैया कार्रवाई होती है बगैर गुरु के।
नहीं, कोई कई जने बोल रहे थे कि धुनी के लिए भी वीडियो बनाइए, पर बेसिक जानकारी आपको देंगे,
हाँ, धूनी पे बनाएंगे वीडियो, बेसिक जानकारी के आपके घर में क्या धुनी है। मैं गाय के गोबर की धूप बनाता हूँ, गाय के गोबर से बनी हुई धूप भी है, पूरे उससे संकट भी पूरे रिंगते हैं।
उससे संकट भी बहुत कांपते
वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार इस धूप में क्या क्या सामान डलता है, उसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे।
कभी बनाएंगे। हाँ हाँ,
तो ये आपको हमने इस प्रकार की नॉलेज आपको दी है कि संकट से इस प्रकार की वार्तालाप ना कीजिए कि फिर वो खुल जाता है, खुल के वो फिर पूर्ण रूप से बयानबाजी करने लगता है, फिर वो कुछ भी बोलेगा, फिर वो मालूम बेतुके समय पे आ जाएगा।
फिर वो कुछ ना कुछ बोलने लग जाता, डिमांड
क्या पता कई लेडीजों में तो ऐसा समय में भी संकट आ जाता है जब मियाँ बीबी संपर्क कर, कर संपर्क में होते हैं, तब भी संकट आ जाता है।
डिमांड।
मेरे पास ऐसे ऐसे कईयों के फोन आए कि गुरुजी इसको हटाओ इस स्यापे को, और कहते हैं बड़ा दिमाग खराब करते हैं तो बड़ी बल्कि तो मेरे पास इस प्रकार की प्रॉब्लमें निरंतर आती रहती हैं, समस्याएं आती रहती हैं। तो इसी प्रकार मैंने आपको जितना हुआ कि आपके ज्ञान के चक्षु जग रहे हैं, मुझे पता है आपके कमेंट लाइक से इस प्रकार का मुझे प्रेम प्राप्त हो रहा है।
पता
तो भैया जय, आपका दिल से आभार प्रकट करते हैं और इसी प्रकार आप प्रेम देते रहिए, हम तो यही चाहते हैं। और आगे भी हम आपके लिए अधिक से अधिक ज्ञानवर्धक वीडियो बनाते रहेंगे। अगर मैं अभी हिमाचल में गया तो वहाँ की वनस्पति के बारे में, वहाँ की शक्तियों के बारे में भी आपके वार्तालाप मैं करूँगा, बताऊँगा आपको।
करेंगे।
तो दोस्तों जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। आज का जो क्वेश्चन है, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि भगवान राम की तीन मा, तीनों माताओं का क्या नाम था? तीन जो भगवान राम की तीन माताएं हैं उनका क्या नाम था? तो उसका उत्तर आप दीजिए। और इससे पता लग जाता है कि हाँ भाई ये वाक्य में वीडियो को पूर्ण रूप से आप ग्रहण कर रहे हो और समझ भी रहे हो।
देख।
तो दोस्तों जय श्री राम।
जय श्री राम।
एक बार फिर श्री बालाजी महाराज से प्रार्थना आपके परिवार के लिए कि कोरोना जैसी महामारी के चलते हुए जो तीसरी लहर आ रही है उससे आपका परिवार सुरक्षित रहे। जय श्री राम।